पार्टी बास्करडबाल टीम दे दो खीडारियानों चेन वीच होए पंजवे फीबा एंशिया का अपने वीच होए अप्मान दा साबना करना पयाँ मैच दो पहला दो खीडारिया तो उना दी पगड़ी उतरवाई गी चीन दे वहान वीच होए असमेच दूरान दो से खिडारियां अमरितपाल सिंग या ते अम जोट सिंग नू अपनी पगड़ी उतारनी पाई है 12 जुलाई नू जापान दे खिलाफ हो एस मैच तो पहला एना दोमे खिडारियां नू दस्या ग्यासी की फीबा दे नेमा मताबको हो पगड़ी पहन के मैच नहीं खेड सकते एना दोमा से खिडारियां नू खेड़न दी इजाज़त तो ओदों मिली जदों होना ने अपनी पगड़ी उतारी एस बेज़ती दे बावजूद पार्ती खिडारियां दा परदर्शन काफी शांतार रहा देखी ऐसा है कि हमारे आप सब जानते हैं कि सिक्षों में पगड़ी उतारना बहुत बड़ा इंसल्ट है तो इसके लिए जब वह हुआ है तो आज पेपर में पड़ा बड़ा दुख हुआ है तो हम मिनिस्टर से भी बोलेंगे सरकार को कहेंगे को उसके खराब उनको लिखें और उसके खराब कोई एक्शन लें ताके आगे कोई और कोई प्लेयर का इसा ना हो इसलिए हम अज मिनिके ये प्रोटेस्ट के लिए कहेंगे मिनिस्टर से भी बास्पाल दा मैं चोई उना दे वेच्चे सिख खडारिया नो अटका लॉली मिल्बूर किता गया जिड़ा के सिखी उसूला अनसार नहीं सेख राद मरजादा सेख पोड़ और कंड़क्टर नसार जिड़ा किशेरा ते दिस्तार है और सिख दी वर्दीदा हिस्टावा इस करके सिख किसे समय में अपने गड़े केसा नूँ आ ओ मरजादा दी पालना करदा नंग्या नहीं करदा खेट दे वेच्चे खडारी दी प्रफार्मस वेखी गनी चाहिए दिया ना के ओदे तर्मनों उदे गड़ा पिशोकड़ा उनु देखके तो नहीं गलानीना असास करोना ये सरा सर गल्त है खेट दे वेच जे दोखडारी सेखडारी सड़े चुने जान दे या तो नहीं सेख वर्दी देवेच जड़ी द आसकड़ बाल दे मैच तरान सिक घडारियानों उना दी दस्तार पैने हुन करके ना खेटन देना बहुत ही दुखडाई निंदन जोग तो अफसोसनाक बात है दस्तार जो की सिक कौम दा मान है ए बहुत ही मेनत है बहुत ही लड़ाईयां लड़के जो सिक कौम बलो कर दे हां आते आस कर दे हां कि अग्ये तो जेही कोई कटना वेगवेच ना अब अपरे शुरू तो ही साथे से कौम ना शुरू तो ही काटगीं दे वेगतर होंदे आ रहा है ते ए सरकार नुचाहिदा कि ओना दो खड़ारिया नो जो मिजबूर किता गया खेटन तो से कौ कोई भी बाद है खेटना बंद का दूगा जे कुछ ना करम चुक भी फेर असी आव करम चुकाँगे जी खबरान दी दुनिया विचाओ साधे नाल कदे वी किते वी जुड़ो आपा मिलांगे फेस्बुक ते असी दिखांगे यूट्यूब ते सानू फॉलो करो ट्विटर ते खबरान चुड़े रहो दिन रात